hello dear friends, आप देख रहे हैं studyandothersactivities channel. आज हम पढ़ेंगे chunauti Himalaya ki, जो कि पार्ट नंबर 18 है और कक्षा 5 का है। अभी तक के हमने 1 से लेकर 17 तक के सारे question answer कंप्लीट कर दिए हैं। अगर आपको वो question answer चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, आप वहां से भी देख सकते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है chunauti Himalaya ki का। ओके, पहला क्वेश्चन है लद्दाख जम्मू कश्मीर राज्य में है। ऊपर दिए भारत के नक्शे में ढूंढो कि लद्दाख कहाँ है और तुम्हारा घर कहाँ है। तो आप इसका आंसर लिखेंगे। देखिए मानचित्र में देखो, एक लाल घेरा दिल्ली को घेरे हुए है। दिल्ली में मेरा निवास स्थान है। दूसरा घेरा मानचित्र में लद्दाख की स्थिति को दर्शाता है। लद्दाख और दिल्ली। देखिए जो हमें यहाँ पे भारत का नक्शा दे रखा है, ये जो भारत का नक्शा है ना, देखिए ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ना गोल सर्कल रेड कलर से, ये है दिल्ली। यहाँ पे मेरा घर है, ठीक है। और ये जो ऊपर है जम्मू कश्मीर में होता है लद्दाख, ठीक है। तो ये है इसका आंसर। ओके, आप वैसे भी लिख सकते हो। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, अनुमान लगाओ कि तुम जहाँ रहते हो वहाँ से लद्दाख पहुँचने में कितने दिन लगा लग सकते हैं और वहाँ कितने किन किन राज्य जरियों से पहुँचा जा सकता है। तो इसका आंसर है हवाई जहाज 4 से 5 घंटे, रेल से 2 दिन, कार से 4 दिन। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है हमारा तीसरा, किताब के शुरू में तुमने तिब्बत लोक कथा राख की रस्सी पढ़ी थी, नक्शे में तिब्बत को ढूंढो। तो देखिए जो नक्शा है यहाँ पे देखिए तिब्बत कहाँ है, ये रहा। ठीक है, तो इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, देखिए नेपाल के उत्तर दिशा में है तिब्बत। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे दिखा रखा है, ये रहा। ठीक है, ये है तिब्बत आपका नेपाल के जगह पे। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वाद विवाद का है, बर्फ से ढके चट्टानी पहाड़ों के उदास और लगने की क्या वजह हो सकती है। तो इसका आंसर है बर्फ से ढके चट्टानी पहाड़ों के उदास और फीके लगने की वजह वह दूर दूर तक किसी का ना होना हो सकती है। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप इन सब का क्या है एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा खा, बताओ ये जगहें कब उदास और फीकी लगती हैं और यह कब रौनक होती है। घर, बाजार, स्कूल, खेत। तो आंसर है घर। जब घर के सभी सदस्य बाहर चले जाते हैं तो घर उदास और फीका लगता है, लेकिन जब घर के सभी सदस्य घर में होते हैं तब घर में रौनक होती है। अब है बाजार। जब घर बंद होने लगता है तो वह उदास और फीका लगता है, लेकिन जब बाजार में लोग खरीदारी करने आते हैं तो वह रौनक होती है। अब है स्कूल। जब स्कूल की छुट्टी हो जाती है तो स्कूल उदास और फीका लगता है, लेकिन जब बच्चे स्कूल में आते हैं तो वह रौनक होती है। अब है खेत। जब खेत में फसल नहीं लहलाती है तो खेत उदास और फीके लगते हैं, लेकिन जब यह फसल लहला लहराती है तब वह रौनक होती है। ठीक है, तो ये इसका आंसर था, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। प्रश्न नंबर दो, जवाहरलाल को इस कठिन यात्रा के लिए तैयार नहीं होना चाहिए। तुम इससे सहमत हो तो भी तर्क दो, नहीं हो तो तभी तर्क दो। अपने तर्कों को तुम कक्षा के समान सामने प्रस्तुत भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है, मैं इस कथन से असहमत नहीं हूँ। जीवन में चुनौती और सफलता एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। जवाहरलाल के लिए वह कठिन यात्रा एक चुनौती थी और उन्होंने उसे स्वीकार कर अपने साहस व दृढ़ निश्चय का परिचय दिया। चाहे उन्हें अपने कार्य में पूर्ण सफलता ना मिली हो, फिर भी उसे उस घटना ने उन्हें जिंदगी का एक महत्वपूर्ण सबक अवश्य सिखाया होगा। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, कोलाज। ठीक है, आप ये पहला और दूसरा प्रश्न स्वयं करें। ठीक है, बच्चे खुद करेंगे क्वेश्चंस को, हम पढ़ेंगे तुम्हारी समझ से। पहला क्वेश्चन है हमारा, इस वृत्तांत को पढ़ते पढ़ते तुम्हें भी अपनी कोई छोटी या लंबी यात्रा याद आ रही हो तो उसके बारे में लिखो। तो इसका आंसर है, देखिए, एक बार मैं हिमाचल प्रदेश की यात्रा पर गया था। शाम के समय में बस में बैठ गया था और सुबह जब आँख खुली तो मैंने अप, हमारी बस को हिमालय प्रदेश की घुमावदार पहाड़ी रास्ते में पाया। वहाँ का रास्ता खतरनाक था। इन रास्तों में कहीं एक तरफ खाई थी तो दूसरी तरफ पहाड़। ये बहुत भयानक लग रहे थे। कई घुमावदार रास्तों से निकलकर हम गाँव की तरफ पहुँचे। वह बहुत ही सुंदर दृश्य था। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। प्रश्न नंबर दो, जवाहरलाल को अमरनाथ तक का सफ़र अधूरा क्यों छोड़ना पड़ा? आंसर है, आंसर, जवाहरलाल को अमरनाथ तक का सफ़र आधा छोड़ना पड़ा क्योंकि आगे जाने के लिए आवश्यक सामान नहीं था। प्रश्न नंबर तीन, जवाहरलाल, किशन और कुली सभी रस्सी से क्यों बंधे थे? आंसर है उत्तर नंबर तीन, जवाहरलाल, किशन और कुली सभी रस्सी से इसलिए बंधे थे ताकि पैर फिसलने के कारण या किसी और कारण से वे पहाड़ से गिर जाएँ तो रस्सी के सहारे लटककर अपनी जान बचा सकें। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न चार का का, पाठ में नेहरू जी ने हिमालय से चुनौती महसूस की, कुछ लोग पर्वतारोहण क्यों करना चाहते थे? आंसर है कुछ लोग पर्वतारोहण इसलिए शौक से अपने मनोरंजन के लिए करते थे, ऐसा ऐसे स्थानों पर जाना उनके लिए चुनौती होता था और उसे जीतना उनके जीवन का उद्देश्य होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा खा, ऐसे कौन से चुनौती भरे काम हैं जो तुम करना पसंद करोगे? आंसर है तुम मिलकर पहाड़ों का एक कोलाज बनाओ और पहाड़ों की तस्वीर इकट्ठा करो। ठीक है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपको पहले की वीडियो चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दे रही हूँ, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। Thank you.